अंतक टिके रहेंगे क्योंकि जीतने के लिए सामने है विशाल का स्कोर स्पिन का समय आकरमण के लिए आ रहे हैं आफ स्पिनर धीले हातों से फैकी गई गेंद वाइड करार दी गई और ये स्लाइस कर दिया चेपर द्वारा तीसरे अंपायर को रेफर किया गया है ओ भाई के कीपर ने क्या फूर्ती दिखाई बैट्समेन को चलता किया शुरुआती कामियाबी में फिल्डिंग यूनिट डे काफी मदद की इसको बेसिक ट्रिकेट खेलना चाहिए बस अपना नैचरल गेम खेले और ये काफी खतर नाक हो सकता है बल्लेबास के लिए बेल्ज उडा चुके हैं की पर तीसरे अंपायर को रेफर किया गया है जरा देखिये इन हातों को क्या इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं गवानी चाहिए बल्लेबास की गलती फील्डर की खुशी चलिए वापस और ये हुई है ट्रिक बहुत शानदार इनके पास सेटल होने के लिए समय ही नहीं था पहली गेन पर ही आउट डाक नए बल्लेबास आते हुए इनको टीम प्लैंग के मुताबिक खेल कर भाईया आप क्या होत पचता है जब चेडिया चुक गई खेट आसान कैश दे दिया अपने फिल्डर को बॉलिंग साइड की आकरामक शुरुवात चलता किया डग पर बल्लेबास को नए बल्लेबास आते हुए इनको टीम प्लैंग के मुताबिक खेल कर भाईया को समभाना कलाईयों का अच्छा इस्तमान गेन को पहुचाया सीरा स्टैंड में ओवर की समापती पर और अंत में एक आसान से कैच के साथ आओ पहली गेन पे विकेट खोया अब इसे अंत तक रहेकर इस पारी को संभालना होगा ताकि एक अच्छा टोटल खड़ा कर सके फील्डर ने बॉलर की तरफ देखा और उसकी तरफ गेन फैकी नासा के रॉकेट के साथ गेन भी चलियां त्रिक्ष में छेरन और मिलेंगे फील्डिंग साइड की ओर से थोड़ी आकरामक शैली का प्रदर्शन बल्लेबाज ने हलका सा पुश किया और गैप मिला डीप स्क्वेर में दो फील्डर्स के बीच और ये बहुत बढ़िया रनिंग बेट्वीन दा विकेट्स मीडियम पेस का प्रेयोग कर रहे है ताकि विपक्षी टीम के रनों पर अंकुष लगा सके ओ काफी जल्दी खेल दिया और बल्ले का किनारा लगता हूँ और गेंट बाउंडरी की ओ आगे बड़े और उठा दिया उनसाइड की तरफ अच्छी शुरुआत थी लेकिन अंत भी जल्दी कैच आउट इनको अपनी टीम के लिए टिक कर गेम के अंत खिलना होगा और गेंट गई हवाई यात्रा पर बिना टिकेट छे रन और मिलेंगे लगता है गेंट बास को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेंट पर ही चौका अंसाइड पर फ्लिक किया इस बार कुछ और रनों के लिए फील्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के ऊपर बहुत सुन्दर ड्राइव सीधा बाउंडरी की ओर स्पिन का समय आकरमण के लिए आ रहे हैं ओफ स्पिनर फील्डर्स मैदान में जा रहे हैं अपनी ताकत का प्रदर्शन किया इस धमाकेदार शॉट से उठा दिया चारण के लिए इस गेन पर स्वीप किया नजाकत से और ये चार रन सुन्दर शॉट कद्मों का सही इस्तमाल स्वीप किया कोई माफी नहीं गेन बास को और अंट में अच्छी फील्डिंग बहुत अच्छी थ्रोप है कि सीधा स्टम्स के उपर उठा दिया है छे रन के लिए खूबसूरत शॉट बनले बास को जगा मिली आफसाइट पर फील्डिस के बीच उमीद नहीं थी कि कैच हो जाएंगे स्ट्राइकर जा रहे हैं पवेलियन का रास्ता नापते हुए ये किया हवाई फायर क्या ये इनको महंगा पड़ेगा इस जन्ना टेदार शॉट ने भेजा गेंद बास को संदेश आप ऐसी गेंद करते रहिए और चौके खाते रहिए बल्ले बाज इस गेंद को परक ही नहीं पाए क्या गेंद थी बल्ले बाज ने सुरक्षित खेलना ही भेटर समझा कोई रन नहीं इसे पता है कि एक-एक रोका हुआ रन माईने रखता है मजबूत बाजों ने खूब सुरत ठोखेंका बहुत करीबी मामला हो सकता है बल्ले बाज ने डाइव लगा दिये अमपायर को मालूम लेकिन बल्ले बाज को नहीं No doubt गेन सीधा फील्डर के हाथ में मानो कह रहे हो आईए आप ही का इंतजार था बल्ले बाज निराशा पूरवक वापिस जाते हुए कैच इस मुकाबले में ऊच नीच होती रही और अंत में